जी अस्सलाम वालेकुम मैं हूं खबर शहजाद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे थोड़ी सी Accommodations पे, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे थे कि भाई कुछ Accommodations के बारे में कुछ थोड़ा सा गाइड कर दें। तो Accommodations के लिए मेरा जो मैं जिन लोगों को गाइड करता हूँ वीज़े के लिए, जो सब कुछ मेरी उनको पहली तो यही कोशिश होती है कि उनको यूनिवर्सिटी हॉस्टल्स मिल जाएँ। यूनिवर्सिटी हॉस्टल से मुराद ये है कि वो हॉस्टल जो यूनिवर्सिटी के साथ एफिलिएटेड हैं या किसी तरह यूनिवर्सिटी के बहुत करीब है, वो ऑलवेज़ बेटर होते हैं। क्योंकि एक तो उसमें पॉसिबिलिटी ये होती है कि आपको बाकी स्टूडेंट्स बहुत सारे उधर मिलते हैं और प्लस ये है कि उनका रेंट नॉर्मल हॉस्टल से कम होता है थोड़ा सा, तो वो आपको अच्छा अकोमोडेट कर देते हैं। अब मैंने इसमें अपनी वीडियोस में पहले बताया हुआ है कि दो टाइप्स की accommodation होती है, सिंगल रूम, डबल रूम। वो आपकी मर्ज़ी है, जैसे आपको एक्सपेंस आप अपना मेंटेन कर सकते हैं, जैसे आप सिंगल ले लें, डबल ले लें। डबल के अपने प्रोज एंड कॉन्स मैं बता चुका हूँ, सिंगल के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। सिंगल महंगा होता है, डबल जो है उसमें आपके साथ पार्टनर होता है, उसके साथ आपकी बनती है नहीं बनती, वो क्या चाहता है आप क्या चाहते हो, तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। बाकी अब आजकल जो रेट है वो सिंगल रूम जो है वो 300 प्लस के करीब, जो सिंगल रूम है वो 350 प्लस के करीब जा चुके हैं, 400 के दरमियान। और जो डबल रूम है वो आजकल वो भी 250 प्लस 300 के करीब जा चुके हैं। तो ये ही आपका मेन बड़ा एक एक्सपेंस होता है यहाँ पे हाउसिंग का। तो ये इतना ही है आजकल, मतलब इन्फ्लेशन की वजह से काफ़ी काम बिगड़ा है, जिसकी वजह से मामला ऊपर चले गए हैं। हीटिंग और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट बहुत बढ़ गई है, जिसके बाद हॉस्टल वालों ने अपने रेट काफ़ी ज़्यादा ऊपर कर दिए। तो ये अब आपको डिपेंड करना है। अच्छा, अब ये है कि हॉस्टल्स को ढूंढना किस तरह है या किस तरह accommodation आप सर्च कर सकते हैं। Accommodation का क्योंकि बहुत सारा मसला है, लोगों को नहीं मिल रही, उनके काफ़ी मसाइल रहते हैं। तो accommodation के लिए सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि आप अपने हॉस्टल्स जो है ना यूनिवर्सिटी के साथ एफिलिएटेड या यूनिवर्सिटी के जो हॉस्टल्स हैं, सबसे पहले आप उनको सर्च करें। उनसे उनमें आपको बहुत पॉसिबिलिटीज़ मिल जाती हैं, आपको बाकी स्टूडेंट्स मिल जाते हैं, थोड़ा रेट कम होता है, आप आपस में काफ़ी कोऑर्डिनेट कर लेते हो, कहीं आपको आना जाना नहीं पड़ता। क्योंकि मैंने नोट किया, मैं अपनी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल से बाहर रहा तो मैंने काफ़ी कुछ मिस किया अपने बाकी सारे दोस्तों के हवाले से। जो करीब थे वो असाइनमेंट्स वगैरह के लिए काफ़ी मिल जगह बैठ के सब कुछ कर लेते होते थे, हमें दूर से आना पड़ता था। तो ये सारे कुछ उसमें प्लस माइनसेस होते हैं। तो सबसे पहले तो जहाँ आप एडमिशन लें, जब आपको ऑफ़र लेटर आ जाए अपने जिससे आप कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, आप उससे रब्ता करेंगे, या आपकी यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल ऑफिस होगा, मस्ट होता है हर यूनिवर्सिटी में। आप इंटरनेशनल ऑफिस से डायरेक्ट रब्ता करें कि जी मुझे ये ऑफर लेटर आ गया, मैं आपका स्टूडेंट होने वाला हूँ, तो आप मेरी accommodation में हेल्प करें। They help you to the max जहाँ तक वो कर सकते हैं। तो वो आपके लिए accommodation भी ढूंढ देते हैं, उनके पास अपने हॉस्टल हो तो उनका भी रब्ता दे देते हैं, उनसे बात भी कर लेते हैं, आपको accommodation भी ऑफर कर देते हैं समटाइम्स। तो इस तरह आप ईजिली accommodation स्टूडेंट हॉस्टल्स में ढूंढ सकते हो। अब बाकी हॉस्टल्स की लिस्ट के हॉस्टल्स को ढूंढा कैसा जाए, अगर आपको कुछ वहाँ पे नहीं मिल रहा है या आगे पीछे, तो आप उसके लिए ईजिली है गूगल पे सर्च करें, अपने शहर का नाम लिख के स्टूडेंटन वोन हाइम या स्टूडेंटन डॉर्म। तो ये जर्मन वर्ड है, हाइम H E I M, Studenten S T U N D E N T E N Studentenheim और स्टूडेंटन डॉम आप इन दोनों में से लिख के सर्च करें, अपनी सिटी का नाम लिखें, आपको काफ़ी सारे डॉम्स के लिस्ट आ जाएगी। सब में अप्लाई करें, जिसमें भी ईजिली आपको मिल जाए। तो आप उनको अपने सिटी के रेफरेंस से सर्च कर लें तो आपको काफ़ी कुछ मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ प्राइवेट वेबसाइट्स हैं वेल हाबन डॉट ए टी वहाँ पे लोग प्राइवेटली बहुत एडवर्टाइज़ करते हैं। आप इसी तरह लोगों के साथ मिल के इकट्ठे दो चार लोग जो हैं वो भी कभी कभार रह लेते हैं तो आप उनके साथ भी रह सकते हैं। तो उसमें ऑप्शन आपके पास और सस्ते हो जाते हैं, अगर आपको रूम मिल जाए और आप सेटल हो जाएँ उसमें तो वो और सस्ता पड़ जाता है थोड़ा सा। उसके लिए थोड़ी एफर्ट करनी पड़ती है क्योंकि यहाँ पे ज़रा लोग कतराते हैं तीन चार लड़के एक कमरे में किसी को देना या समथिंग तो उसके लिए थोड़ी एफर्ट करनी पड़ती है, लेकिन मिल जाते हैं वो भी। और जब आप स्टूडेंटन हाइम लिख के जब आप सर्च करते हैं या डॉम सर्च करते हैं तो आपको काफ़ी लंबी लिस्ट आ जाती है। आप सब में अप्लाई करें, सबको ट्राई करें। लेंस की मुझे कुछ डॉम्स पता है क्योंकि मैं वहाँ पे रहा हूँ, वहाँ पे सब बेहतर है। एल्सन हाइम वो सॉरी एल्सन हाइम कह रहा हूँ, वो वहाँ पे एक जूलियस राब हाइम जूलियस राब हाइम काफ़ी अच्छा डॉम है, वहाँ पे काफ़ी काफ़ी रूम्स हैं उनके पास बहुत सारे। और बेसिकली होटल है प्लस हॉस्टल है तो काफ़ी अच्छा हॉस्टल है इंडोर स्विमिंग पूल है, ये वो प्ले ग्राउंड है इंडोर काफ़ी कुछ है उनके पास। उनके rooms double room single room उनके पास काफ़ी वैरायटी है। उधर ट्राई करें लिंस वाले। वेस्ट हाइम वहाँ पे सिंगल रूम सस्ते हैं, वहाँ पे ट्राई करें। कहा ये है, वहाँ पे ट्राई करें, वो बिल्कुल जे के यू के सामने है। वेस्ट पास भी है जे के यू के, थोड़ा सा दूर भी है। इसी तरह वेल्स में जो अपर Austria में है, उनको कॉल्पिंग हाउस में ट्राई करना चाहिए और अपर अपर Austria में यूनिवर्सिटी से खुद बात करनी चाहिए। यूनिवर्सिटी के पास दो हॉस्टल हैं, वो आपको दो हॉस्टल दे देते हैं। इसी तरह जब साल्जबर्ग में आते हैं मेरे शहर में तो यहाँ पे जे एफ़ यू हॉस्टल है काफ़ी बड़ा और दो तीन और हॉस्टल हैं, उनके नाम अब मुझे सच याद नहीं है, उनको नामों की लिस्ट नहीं दे सकता। कोशिश करूँगा आने वाले दिनों में एक लिस्ट बना लूँ हॉस्टल के नामों की, ताकि वो भी लोगों को हेल्प हो सके जो जो हॉस्टल ढूंढते हैं। लेकिन हेल्प एफर्ट आपको खुद करनी पड़ेगी, थोड़ी सी एफर्ट करें, जितने डॉम्स हैं सब में अप्लाई करें, रूम्स मिल जाते हैं, ऐसा मसला नहीं है रूम्स ना मिले, थोड़ा टाइम लेते हैं प्रोसेसिंग में, वो कर लेते हैं। अब accommodation में जब आप अप्लाई करते हैं तो वो आपसे एक रजिस्ट्रेशन फ़ीस लेते हैं, वो मिनिमम होती है thirty thirty five forty fifty euros के दरमियान वेरी करती है सबकी। वो रजिस्ट्रेशन फ़ीस आपको पहले पे पे करनी होती है, तब आपकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होती है। वो पाकिस्तान से कैसे पे कर सकते हैं, आपके ऑनलाइन डेबिट कार्ड से आप पे कर सकते हैं, वैसे ही आपको करनी पड़ती है। और या किसी स्टूडेंट से हेल्प ले लें तो वो भी कर देता होता है समटाइम, जो यहाँ पे ऑलरेडी हैं आप उनसे कह लें तो वो कुछ ना कुछ मैनेज कर लेते हैं। बाकी ये लाजमी होता है कि accommodation में वो दो मंथ का रेंट लेते हैं लाजमी, वो एज आ होती है आपको सिक्योरिटी सिक्योरिटी आपको दो मंथ की देनी देनी होती है। वो आप यहाँ पे घर भी लेते हैं तो अब ये मेरा घर है, इधर भी सिक्योरिटी दो मंथ की हमने दी हुई है। दो मंथ की सिक्योरिटी आपको मस्त देनी होती है, वो आप यहाँ पे Austria आके भी दे सकते हैं। लाजमी नहीं है कि आपको पाकिस्तान से ही देनी है। बहुत लड़कों के सवाल थे कि जी सिक्योरिटी एंड ऑल ये वो पाकिस्तान से अगर आप उनको कहेंगे हम आके दे देंगे, कुछ तो वैसे मांगते नहीं है, वो आपको एक ही दफ़ा कहते हैं जब आप फर्स्ट मंथ आएंगे तो आपने इतने पैसे देने हैं। कुछ मांग भी लेते हैं तो आप उन्हें कहिए जी हम आपको आके दे देंगे, दे से ओके नो प्रॉब्लम, तो आप उनको पैसे आके भी दे सकते हैं, इसमें ऐसा कोई मसला नहीं है। लेकिन दो मंथ की आपको सिक्योरिटी देनी पड़ती है, जो आपको एंड ऑफ दी जब आपका आप एंड करते हैं तो आपको सिक्योरिटी अगर रूम में कोई डैमेज ना हुआ हो तो वो आपको ऐसे ही वापस कर देते हैं। थोड़ा सा टाइम लेते हैं, वन मंथ समथिंग लेते हैं थोड़ा सा, और फिर उसके बाद आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। कंडीशन कि आपके रूम को कोई डैमेज ना हुआ हो ज़्यादा, मतलब नॉर्मल भी ना हुआ हो लेकिन बहुत ज़्यादा कोई देखने वाला विजिबल डैमेज ना हुआ हो। और इसके अलावा फर्स्ट मंथ में आपको साथ रेंट देना होता है, सिक्योरिटी देनी होती है। और हाँ, जो नॉर्मली हॉस्टल होता है ना, वो आपको बाउंड करता है कि आप एक साल के लिए तो मस्ट रहें, उसके बाद चेंज करें। तो जब कॉन्ट्रैक्ट आए आप उसको पढ़ लें, देख लें उसमें कितना टाइम, और आपको एक मंथ का नोटिस पहले देना होता है कि जी इस मंथ के बाद मैं छोड़ जाऊँगा। तो मतलब नोटिस आपको पहले, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग आते हैं फिर उनको अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं, वो उधर जाके शिफ्ट हो जाते हैं। तो एक मंथ का टाइम होता है, आपने उनको नोटिस देना होता है, फिर आप हॉस्टल छोड़ सकते हैं जब वो क्लियर कर दें सारा कुछ। और उस छोड़ने के एक महीने बाद आपको सिक्योरिटी वापस रिटर्न होती है। और इसी तरह जो है वो जब आप छोड़ते हैं तो फिर इसी तरह हाँ वो मैंने बताया कि सिक्योरिटी एक मंथ के बाद आपको ट्रांसफ़र होती है और एक एक ईयर का कॉन्ट्रैक्ट वो मस्ट करते हैं कि एक साल तक बंदा बाउंड रहे। और अगर आप चाहें तो उनसे बात करके निगोशिएशन करके कुछ थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, चाहें तो उनको कहीं पहले छोड़ना है वो किसी तरह बंदा एडजस्ट कर लेता है, उनसे बात कर ले, वो मान लेते हैं। इतना कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होता स्टूडेंट्स के लिए, कि उनको भी पता है स्टूडेंट्स हैं, उनको बड़े मसाइल होते हैं, ये वो सब कुछ, तो वो मान लेते हैं। इतना नहीं, मैंने देखा है हमारे हॉस्टल में लड़के छोड़ के गए हैं एक साल से पहले, उन्होंने कोई ऐसा सच इतना बड़ा इशू क्रिएट नहीं किया। तो आप कर सकते हैं चेंज करना चाहें, उनसे रिक्वेस्ट करके कोई जेन्युइन रीज़न दे के सब कुछ आप चेंज कर सकते हैं ईजिली। तो ये सब कुछ है accommodation के हवाले से। अगर कोई और बातें आपके जहन में आती हैं तो आप ज़रूर पूछें मेरे से, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा उनका। और इंशाल्लाह कोशिश करूँगा लिस्ट बन जाए एक Accommodations की, ताकि सारे स्टूडेंट्स का और मदद हो सके कुछ थोड़ी सी। तो अगर इसके हवाले से और कुछ सवाल आते हैं तो फिर मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, मैं उनको आंसर करने की कोशिश करूँगा। बाकी मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, अगर मेरी वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं तो शेयर करें उनको अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफ़िज़।